लंबे वक्स से मुश्किलों में फसी जॉन की वेदा की गर्दन अब प्रॉब्लम से बाहर आ गई है जी हाँ, जॉन उब्राहम की वेदा पर सेंसर बोर्ड ने कैंची चलो दी है जॉन उब्राहम की वेदा को सेंसर बोर्ड ने कुछ सेंस काटने के बाद सर्टिफिकेट भी दे दिया है तो आए जॉनते हैं कि वेदा का कितना लंबा सीन डिलीट किया गया है साथ ये फेल्म को कौन सा सर्टिफिकेट मिला है और अब इस काट छाट के बाद फेल्म की लेंथ कितनी हो गई है देखिए जॉन उब्राहम और शर्वरी वागी की फेल्म वेदा पिछले काफी दिनों से चर्चा में बनी हुई है फेल्म 15 अगस को थियेटर में रिलेस हो रही है लेकिन इससे चंद दिन पहले ही सेंसर बोड ने इसके एक एहन सीन पर कैंची चला दी है सेंसर बोड ने वेदा को यूएस सर्टिफिकेट दे कर फेल्म के रिलेस को हरी जंडी दे दी है सबसे पहले आपको बिताओ दें कि यूएस सर्टिफिकेट का मतलब यह है कि इस फेल्म को 12 साल तक के दर्शक बड़े अराम से इस फेल्म को देख सकते हैं अपने पेरेंट्स के परमिशर के साथ में अब इसी के साथ आपको बिताओ दें कि फेल्म में कुछ बड़े बदलाओ भी किये गए हैं मेकर से कहा गया है कि वो उन सीन्स को डिलेट करें जो विवाद ही थें कॉन्ट्रो और श्यर हैं और कुछ डालोग बदले जाएं पर अब फेल्म से 9 मिनट के सीन हटा दिया गया है काफी कांट चार्ट की गई है बॉलिवड हंगामा के रिपोर्ट के मताबिक सेंसर बोड ही मेकर से 1 मिनट 16 सेकंड के डिस्क्लेमर को बदलाओ करने और एक वाइस ओपर जोड़ने का रक्वेस्ट भी क्या था अब वेदा 2 घंटे 30 मिनट लंबी फेल्म होगी फेल्म से सेंसर बोड ने क्या कार्ट चार्ट करवाई हैं कौन से सीन हटाए हैं आब ये भी थोड़ा जान लीचिये जी हाँ सेंसर बोड ने उस डायलोग को भी बदलने के लिए कहा है जो महिलाओं और समाजिक पहचान के प्रति अपमान जनक समझा जा रहा था फेल्म में एक गाली भी थी और उसे भी हटाने को कहा गया रिपोर्ट के मुताबिक वेदा में 2 मिनट 16 सेकेंड लंबा फांसी वाला सीन भी हटा दिया गया है इसके अलावा फिल्म में नोट फारने वाला एक सीन है और सेंसर बोड ने उसे भी धुंदला कर दिया है कुल में लाकर के ये तमाम छटने के बाद से अफ़र्म यूए सर्टिफिकेट के साथ थीएटर्स में रिलीज होने के लिए तयार है बला आप बताएए जोन इब्राहम की वेदा को लेखने के लिए आप कितने ज़रा एक्साइटेड है बॉलीवोड की लेटेस्ट न्यूस, गॉसिप, फिल्म रिव्यूस, सॉंग रिव्यूस के लिए सब्स्क्राइब करें हमारे चानल क्रेजी फॉर बॉलीवोड को और येस, डोंट फोगेट तो प्रेस्ट बेल इकन ताकि हमारे चानल पे आई कोई भी नई इंफॉर्मेशन आप बिल्कुल भी मिसना कर पाएं